आज हम बनाएंगे गूथे हुए गेहूं के आटे की बहुत ही मज़ेदार और नई रेसिपी, जिसे आप aate ki Sewai भी बोल सकते हैं। और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है और बनाने में तो बहुत ही आसान है। आप इसे झटपट बना के खा सकते हैं। तो चलिए फिर आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ आटा ले लिया है। जैसे हम रोटी के लिए आटा लगाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से हमें आटा लगा के ले लेना है। या आप अगर पहले से भी गूथा हुआ गेहूं का आटा अगर फ्रीज में पड़ा हो तो उसका भी आप बना सकते हैं। ऐसे छोटे से हम एक बॉल बना लेंगे और ऐसे हम ऐसे लंबाई में करते हुए इसकी पतली पतली सेवई बना लेंगे। बहुत ईजिली ये बन जाता है। और ये देख सकते हैं प्लेट में मैंने पहले से भी बनाया है और ये बहुत अच्छे से ड्राई होने लगता है। और इसे मैंने एक दिन धूप में सुखा दिया था। पूरे धूप में ना सुखाएं, आप हवे में भी सुखा सकते हैं। और ये देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो गया है। अब हम इसे रोस्ट करेंगे। इसे रोस्ट करने के लिए मैंने गैस पे एक पैन रख दिया है। अब हम इसमें एक चम्मच घी या ऑयल जो आपको पसंद हो आप डाल सकते हैं। अब हम इसमें सेवई डाल देंगे। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए रोस्ट करेंगे ताकि इसका बहुत प्यारा सा कलर आ जाए, काफ़ी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए। आपको इसे लगातार चलाते रहना है। इस सेवई को मैंने दस पंद्रह साल पहले अपने गांव में खाया था और मुझे बहुत ही टेस्टी लगा था, तो मैंने सोचा क्यों नहीं इसकी रेसिपी आप सभी के साथ भी शेयर करूं। और ये देख सकते हैं सेवई काफ़ी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है। इससे ज़्यादा रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने दूसरे साइड गैस पे ऐसे हाफ़ लीटर दूध बॉयल करने के लिए रख दिया था। दूध काफ़ी अच्छे से बॉयल हो गया है। अब हम इसमें सेवई डाल देंगे। आप इसमें अमूल का गाढ़ा दूध का यूज करें, क्रीम वाले दूध का, इससे ज़्यादा टेस्टी बनता है। अच्छी तरीके से मिला लेंगे। चार से पाँच मिनट के लिए ऐसे ही पकने देंगे। अब हम इसमें चीनी डाल देंगे। चीनी दो से तीन चम्मच चीनी डाल दें। चीनी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, जितना आपको मीठा पसंद हो। अच्छी तरीके से पक जाने देंगे। बीच बीच में आप इसे चलाते रहें। इसे हम लगभग आठ से दस मिनट के लिए पका लेंगे ताकि अच्छे से सेवई सॉफ्ट हो जाए। और पूरे दस मिनट हो चुके हैं और ये हमारी बहुत ही मज़ेदार सेवई बनके तैयार हो गई है। इसमें आपको कोई ड्राई फ्रूट्स वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही ये बहुत स्वादिष्ट लगती है। थोड़ी देर के लिए हम ठंडा हो जाने देंगे, तब सर्व करेंगे। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि अच्छे से गाढ़ा हो जाता है और ये देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से थिक हो गया है। इसे आप फ्रिज में रख के दो से तीन दिन तक आराम से खा सकते हैं। फटाफट से सर्व कर लेते हैं। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ में बेल आइकन पे भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। और हाँ दोस्तों, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Thank you friends, bye bye.